This news sponsored by Chetan Clinic. विवाहित जीवन बिताएं खुशियों के संग, पाएं नई शक्ति, जोश जवानी व उमंग। चेतन क्लिनिक के संग, दरियागंज और बदरपुर, नई दिल्ली। अपॉइंटमेंट के लिए कॉल करें nine eight one zero zero eight nine one six eight.
नमस्कार, आप देख रहे हैं Mobilenews 24 और मैं हूं नीरज कुमार और वक्त हो चुका है सुबह के कुछ ताजा तरीन खबरों की।
कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी आज अपने संसदीय क्षेत्र अमेठी के दो दिवसीय दौरे पर जा रहे हैं। यहां वह लोकसभा की चुनावी तैयारियों की समीक्षा करेंगे। इस दौरान साथ ही एक जनसभा को भी संबोधित करेंगे। दुनिया भर में आतंकी फाइनेंस को रोकने के लिए काम करने वाली संस्था फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने पुलवामा हमले के मद्देनजर पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में बरकरार रखा है और यह फैसला इस साल अक्टूबर तक जारी रहेगा। यदि इस दौरान पाकिस्तान अपने रवैये में बदलाव करता है तो उसे हटाने पर विचार किया जा सकता है। उत्तर प्रदेश सरकार में मंत्री ओम प्रकाश राजभर ने लोकसभा चुनाव में गठबंधन के लिए भाजपा अध्यक्ष अमित शाह पर भ्रम फैलाने का आरोप लगाते हुए कहा कि उनके पास सभी विकल्प खुले हैं और 24 तारीख को वह अपना रुख स्पष्ट करेंगे। पुलवामा टेरर अटैक में शहीद हुए जवानों के परिजनों की मदद के लिए बॉलीवुड के कई सितारे सामने आए हैं। इस बीच अभिनेत्री रवीना टंडन ने बड़ा ऐलान करते हुए कहा कि उनकी एनजीओ न सिर्फ पुलवामा शहीदों बल्कि देश की रक्षा में अपना बलिदान देने वाले सभी शहीदों की बच्चियों की पूरी शिक्षा का बीड़ा उठाएगी। केंद्रीय मंत्री अनुप्रिया पटेल ने भाजपा को आंख दिखाते हुए साफ कहा है कि अपना दल ने भाजपा को जो अल्टीमेटम दिया था उसकी मियाद खत्म हो चुकी है, इसलिए भगवा पार्टी से बातचीत के दरवाजे अब बंद हो चुके हैं। भाजपा के राष्ट्रीय महासचिव राम माधव ने आगामी लोकसभा चुनाव में एनडीए से मुकाबले के लिए विपक्षी एकता की बात को खारिज करते हुए कहा कि कुछ राज्यों में कई गठबंधन है। अब यूपी को ही देख लीजिए, वहां सपा, बसपा और कांग्रेस दो गठबंधन है, ऐसे में विपक्षी एकता कहां हो रही है। भाजपा अध्यक्ष अमित शाह ने तमिलनाडु में कांग्रेस द्रमुक गठबंधन पर निशाना साधते हुए कहा कि कांग्रेस और द्रमुक दोनों पार्टियां भ्रष्टाचार के मामले में बराबर है और दूसरी तरफ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तमिलनाडु के हर कोने में विकास करना चाहते हैं। इस दौरान उन्होंने दावा किया कि तमिलनाडु में एनडीए 35 से ज्यादा सीटें जीतेगी। अगस्ता वेस्टलैंड मामले के आरोपी बिचौलिए राजीव सक्सेना की जमानत याचिका पर दिल्ली की एक न्यायालय ने उनकी अंतरिम जमानत याचिका को 25 फरवरी तक के लिए बढ़ा दिया है। पुलवामा अटैक के बाद पाकिस्तान के साथ मैच रोकने को उठ रही मांगों के बीच महान बल्लेबाज सचिन तेंदुलकर ने इस मुद्दे पर बड़ा बयान देते हुए कहा कि पाकिस्तान से मैच नहीं रोकना चाहिए। आगे उन्होंने कहा कि मुझे वर्ल्ड कप में पाकिस्तान से मैच ना खेलकर उन्हें दो अंक दिलाने से नफरत होगी, क्योंकि इससे उन्हें मदद मिलेगी।
उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू ने पुलवामा मामले पर हो रही राजनीति के बीच देश की सभी राजनीतिक दलों से इस मुद्दे पर राजनीति नहीं करने की अपील करते हुए कहा कि राष्ट्रीय सुरक्षा और विकास के मामले पर राजनीति नहीं होनी चाहिए। उत्तर प्रदेश के लखीमपुर खीरी से हमारे संवाददाता दिनेश सिंह सोमवंशी बता रहे हैं कि लखीमपुर खीरी की पुलिस अधीक्षक के निर्देशन में ज़िले के सभी थाने द्वारा अवैध शराब बनाने व बेचने वाले के विरुद्ध अभियान चलाया गया, जिसमें मात्र 24 घंटे में 116 लीटर शराब व शराब बनाने के उपकरणों समेत पाँच लोगों को गिरफ़्तार किया गया है। उत्तर प्रदेश के महोबा से हमारे संवाददाता प्रवीण पटेरिया बता रहे हैं कि महोबा के छानी कला में अचानक बदले मौसम के कारण जमकर ओले गिरे, जिससे किसानों के खेत में खड़ी फ़सल बर्बाद हो गई है। प्राप्त जानकारी के मुताबिक यहां पर 50-50 ग्राम के ओले पड़े हैं। बिहार में महागठबंधन से बाहर निकलने को लेकर उठ रहे सवालों पर पूर्व मुख्यमंत्री और हम प्रमुख जीतन राम मांझी ने कहा कि मेरे महागठबंधन से बाहर निकलने का सवाल ही नहीं उठता है। हालाँकि इसके साथ उन्होंने यह भी कहा कि गठबंधन पर फैसला वह लालू प्रसाद यादव से मुलाकात के बाद ही करेंगे। उन्नीस सौ चौरानवे से उन्नीस सौ छियानवे के बीच अलकतरा घोटाले के मामले में रांची सीबीआई कोर्ट ने बड़ा फैसला सुनाते हुए बिहार के पूर्व मंत्री इलियास हुसैन समेत सभी सात आरोपियों को पाँच साल की सजा और 20 लाख रुपए जुर्माना लगाया है। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव में मिली हार के बाद अब बीजेपी एक्शन मोड में आ गई है और हार का ठीकरा पदाधिकारियों के सिर पर फूटना शुरू हो गया है। इस कड़ी के बाद भाजपा के प्रदेश संगठन महामंत्री अतुल राय को उनके पद से हटा दिया गया है। हालाँकि राय ने खुद ही इस पद से हटने की मांग संगठन से की थी। राजस्थान विधानसभा चुनाव में बीजेपी को मिली शिकस्त के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज पहली बार सूबे की यात्रा पर आ रहे हैं। प्रधानमंत्री सचिन पायलट के विधानसभा क्षेत्र टोंक में चुनावी रैली को संबोधित करेंगे। हरियाणा में डेरा सच्चा सौदा प्रमुख राम रहीम की सजा के बाद पंचकुला में हुई हिंसा के मामले में हनीप्रीत पर होने वाली सुनवाई को कोर्ट ने 5 मार्च तक के लिए टाल दिया है। छत्तीसगढ़ विधानसभा में बजट सत्र के दौरान पबजी गेम को बैन करने की मांग करते हुए कांग्रेस के विधायक कुलदीप जुनेजा ने कहा कि इससे बच्चों के दिमाग पर नकारात्मक असर पड़ रहा है और अपराधों की संख्या बढ़ गई है, जिससे बच्चे या तो अपराधी हो रहे हैं या मानसिक रोगी बन रहे हैं। पंजाब के शिरोमणि अकाली दल प्रमुख सुखबीर सिंह बादल ने बहिबल कला गोलीकांड की जांच के लिए बनाई गई एसआईटी को पूरी तरह से बकवास और फ्रॉड बताते हुए कहा कि यह एसआईटी जस्टिस रंजीत सिंह की रिपोर्ट की तरह झूठी है, इसलिए मुझे कोई परवाह नहीं है। हिमाचल प्रदेश के सीएम जयराम ठाकुर ने गृह जिला मंडी का नाम बदलने को लेकर इशारा करते हुए कहा कि उनके पास बहुत से ऐसे सुझाव आए हैं कि मंडी का नाम बदला जाए, क्योंकि मंडी का नाम सुनकर किसी छोटे मार्केट जैसा नाम लगता है।
संयुक्त राष्ट्र के एक प्रवक्ता ने उत्तर कोरिया को लेकर बड़ा बयान देते हुए कहा कि उत्तर कोरिया भीषण अनाज संकट से जूझ रहा है, जिससे निपटने के लिए उसने संयुक्त राष्ट्र सहायता एजेंसी से मदद मांगी है, क्योंकि वह इस साल कम उत्पादन होने के कारण करीब 14 टन अनाज की कमी से जूझ रहा है। व्हाइट हाउस ने सीरिया के युद्धग्रस्त क्षेत्रों में तैनात अमेरिकी फोर्सेज को वापस बुलाने का ऐलान करते हुए कहा कि सीरिया से 2000 यूएस सैनिकों को वापस बुलाया जाएगा, लेकिन सीरिया में शांति को बरकरार रखने के लिए वहां पर 200 सैनिक अभी भी तैनात रहेंगे। पुलवामा में सीआरपीएफ के काफिले पर हुए फिदायीनी हमले के बाद देश भर के कई शहरों में कश्मीरी छात्रों के साथ मारपीट की खबरें आ रही थी, जिस पर स्वयं संज्ञान लेते हुए सुप्रीम कोर्ट ने सभी राज्यों को कश्मीरी छात्रों को सुरक्षा देने और उनके लिए एक अलग अधिकारी नियुक्त करने का आदेश दिया है। जम्मू कश्मीर सरकार ने सुप्रीम कोर्ट से जम्मू जेल में बंद सात पाकिस्तानी आतंकवादियों को तिहाड़ जेल में ट्रांसफर करने के आदेश की मांग करते हुए कहा कि ये आतंकी जेल में बंद स्थानीय कैदियों को ब्रेन वॉश करते हैं, जिस पर कोर्ट ने केंद्र और दिल्ली सरकार से इस संबंध में जवाब मांगा है। देश और विदेश में जमा काले धन के बारे में तीन अलग अलग थिंक टैंक की रिपोर्ट को जल्द ही जारी किया जा सकता है और सूत्रों की माने तो एम वीरप्पा मोइली की अध्यक्षता में वित्तीय मामलों पर गठित संसदीय समिति ने बैठक में इस रिपोर्ट को सार्वजनिक किए जाने का फैसला किया है। तेल एवं गैस का घरेलू उत्पादन बढ़ाने और आयात पर निर्भरता कम करने के लिए केंद्र सरकार ने सार्वजनिक क्षेत्र की तेल कंपनियां एवं प्राकृतिक गैस निगम और ऑयल इंडिया लिमिटेड से कहा है कि वो अपने छियासठ छोटे गैस एवं तेल क्षेत्र की निजी कंपनियों को दे दें ताकि उत्पादन को बढ़ाया जा सके। उन्नाव के बांगरमऊ में देवखरी के पास आज कथावाचक महंत जगत गुरु हंसदेवाचार्य का फॉर्चूनर कार और ट्रक में भीषण टक्कर हो गई, जिसके बाद उन्हें लखनऊ डीजीआई रेफर किया गया, लेकिन वहां उनकी मौत हो गई। और उनके मौत पर उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ ने शोक प्रकट करते हुए उन्हें श्रद्धांजलि दी है। पुलवामा मामले के विरोध में विश्व कप में पाकिस्तान के खिलाफ मैच न खेलने के मामले में सुप्रीम कोर्ट द्वारा गठित प्रशासकों की समिति के आज हुए बैठक में इसका फैसला सरकार पर छोड़ दिया गया है और अब सरकार यह तय करेगी कि पाकिस्तान के साथ मैच खेला जाए या नहीं। पुलवामा मामले के बाद रेलवे प्रशासन ने अपने नेटवर्क विशेषकर मुंबई में सुरक्षा को बढ़ा दिया है, जिसको लेकर शीर्ष अधिकारियों ने कहा है कि फिलहाल हमारे पास कोई विशेष सूचना तो नहीं है, लेकिन आम चुनाव और पुलवामा मामले के चलते सभी जगहों पर हाई अलर्ट घोषित कर दिया गया है।
अक्सर झगड़े में आपने सुना होगा कि एक व्यक्ति दूसरे से कहता है, मैं तुम्हें देख लूंगा, और लोग इसे धमकी मान लेते हैं। लेकिन ऐसे ही एक मामले में सुनवाई करते हुए गुजरात हाई कोर्ट ने इस वाक्य को धमकी मानने से इनकार कर दिया है और कहा है कि मैं तुम्हें देख लूंगा शब्द धमकी नहीं है, बल्कि धमकी वह है जिससे पीड़ित के दिमाग में डर पैदा हो। उत्तर प्रदेश के एटीएस ने प्रदेश में बड़ी कार्रवाई करते हुए पश्चिमी यूपी के शामली स्थित देवबंद से जैश ए मोहम्मद के दो आतंकियों को पकड़ने में सफलता हासिल की है, जिसको लेकर प्रदेश के डीजीपी ओपी सिंह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कहा कि ये दोनों आतंकवादी कश्मीरी है जो देवबंद में बगैर परमिशन के रह रहे थे और फिलहाल इनसे पूछताछ की जा रही है। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कमलनाथ आज भोपाल में मुख्यमंत्री युवा स्वाभिमान योजना की शुरुआत करने जा रहे हैं, जिसका फायदा 21 से 30 वर्ष तक के युवाओं को मिलेगा। इस योजना के तहत बेरोजगार या सालाना दो लाख रुपए से कम आय वाले युवाओं को शामिल किया गया है और इसकी खास बात यह है कि इसके तहत युवाओं को साल के 100 दिनों तक रोजगार दिया जाएगा। हरियाणा में पलवल से कांग्रेस विधायक करण सिंह दलाल ने दिल्ली को हरियाणा की राजधानी बनाने की मांग करते हुए कहा कि यदि दिल्ली हरियाणा की राजधानी बन जाती है तो इससे दोनों ही राज्यों की दिक्कतें खत्म हो जाएगी। बिहार में सरकारी बंगले को लेकर राजनीति लगातार जारी है और इस बीच नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने सूबे के डिप्टी सीएम सुशील कुमार मोदी पर हमला करते हुए कहा कि सुशील कुमार मोदी पहले नीतीश कुमार के कमरे गिनते थे, अगर उनमें इतना ही दम है तो वो सीएम के बंगले पर आरटीआई करें और बताएं कि एक अन्य मार्ग में कितना खर्च हुआ है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज सियोल में कहा कि जब मैं प्रधानमंत्री नहीं बना था तब से यह बात कहता आ रहा हूं कि भारत के विकास के लिए कोरियाई मॉडल सबसे अनुकरणीय है। कोरिया की प्रगति भारत के लिए प्रेरणा का स्रोत है, इसलिए यहां की यात्रा करना मेरे लिए प्रसन्नता का विषय होता है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को सीधे चुनौती देने के लिए पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने राज्य का अपना Directorate of Revenue Intelligence and Enforcement DRI and E बनाया है, जबकि केंद्र सरकार के पास पहले से ही डीआरआई और इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट डिपार्टमेंट मौजूद है। देश के लघु एवं सीमांत किसानों को पीएम किसान सम्मान निधि योजना के तहत 24 फरवरी को पहली किस्त मुहैया करा दी जाएगी। इसकी शुरुआत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जल्द ही किसानों के खातों में 2000 रुपए का हस्तांतरण करके करेंगे, जिसके लिए सरकार ने राष्ट्रीय भुगतान निगम को आदेश जारी कर दिया है।
आईसीआईसीआई बैंक की पूर्व चीफ चंदा कोचर पर लगातार सीबीआई का शिकंजा कसता जा रहा है, क्योंकि सीबीआई की एफआईआर के बाद अब मनी लॉन्ड्रिंग मामले में चंदा कोचर से ईडी भी पूछताछ कर सकता है। इस बीच सीबीआई ने चंदा और उनके पति दीपक कोचर और वीडियोकॉन के मैनेजिंग डायरेक्टर वेणुगोपाल धूत के खिलाफ भी आउटलुक सर्कुलर जारी कर दिया है। सर्वोच्च न्यायालय ने देश भर के 16 राज्यों के 11.8 लाख आदिवासी के जमीन पर कब्जा के दावों को खारिज करते हुए राज्य सरकारों को लाखों हेक्टेयर जमीन को कब्जे से मुक्त कराने का आदेश दिया है। आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट के इस आदेश से देश के करीब 12 लाख आदिवासियों और वनवासियों को अपने घरों से बेदखल होना पड़ेगा। इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी ने पाकिस्तानी निशानेबाजों को वीजा देने से इनकार के बाद भारत को भविष्य में देश में आयोजित होने वाले किसी भी ओलंपिक और खेल प्रतियोगिता की मेजबानी से अलग कर दिया है। हालांकि इस बार भारत को 14 कोटे के साथ शूटिंग वर्ल्ड कप के लिए आयोजन की अनुमति दे दी गई है। पुलवामा मामले को लेकर संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद ने भारत का समर्थन करते हुए इस मामले को जघन्य और कायराना कृत करार दिया और कड़े शब्दों में इसकी निंदा की है। इसके साथ ही यूएनएससी ने जैश ए मोहम्मद को कड़ी सजा देने की भी वकालत की है। कांग्रेस पार्टी ने आम चुनाव से पहले बड़ा दांव चलते हुए भारतीय सेना द्वारा की गई सर्जिकल स्ट्राइक की निगरानी करने वाले सेवानिवृत्त लेफ्टिनेंट जनरल डीएस हुड्डा को देश के लिए विजन डॉक्यूमेंट तैयार करने की जिम्मेदारी दी है। हालांकि इस बीच लेफ्टिनेंट जनरल हुड्डा ने कांग्रेस पार्टी में शामिल होने के सवालों पर स्पष्ट कहा है कि मैं कांग्रेस पार्टी में शामिल नहीं हुआ हूं। पुलवामा अटैक के बाद भारत की तरफ से बनाए जा रहे अंतर्राष्ट्रीय दबाव के सामने झुकते हुए पाकिस्तान ने अपने घर में पालित पोषित आतंकी हाफिज सईद के दो संगठनों को बैन कर दिया है। हालांकि यह एक दिखावा मात्र है, क्योंकि इससे पहले भी कई बार पाकिस्तान में हाफिज सईद पर बैन लगाया जा चुका है। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने कल कहा था कि पाकिस्तान को जाने वाले हमारे तीन नदियों के पानी को रोक दिया जाएगा, जिस पर कांग्रेसी नेता मनीष तिवारी ने बीजेपी के इस दावे पर तंज कसते हुए सवाल किया कि बांधों का निर्माण एक दिन में नहीं होता, लेकिन भाजपा के लिए यह तथ्य सही नहीं है। अमेरिका और चीन के बीच जारी व्यापार युद्ध को खत्म करने के लिए दोनों देशों के बीच होने वाले व्यापार समझौतों की बातचीत अंतिम दौर पर पहुंच गई है और ऐसा इस समझौतों से जुड़े शीर्ष अधिकारियों का कहना है।
विटामिन डी को लेकर किए गए शोध के जरिए आयरलैंड के डबलिन यूनिवर्सिटी के शोधकर्ताओं ने दावा किया है कि विटामिन डी खाने से न सिर्फ हड्डी मजबूत होती है, बल्कि इसके इस्तेमाल से अवसाद सहित अन्य स्वास्थ्य संबंधी बीमारियों का भी इलाज होता है। Nuclear power corporation India limited की ओर से ट्रेड अप्रेंटिस के पदों पर भर्ती के लिए अधिसूचना जारी किया गया है, जिसके लिए योग्य उम्मीदवार 30 मार्च तक www.npcilcareers.co.in पर जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। पाकिस्तान के पूर्व गेंदबाज शोएब अख्तर ने पुलवामा मामले की निंदा करते हुए कहा कि इस हमले की निंदा सभी कर रहे हैं, लेकिन एक पाकिस्तानी होने के नाते वह अपने देश के प्रधानमंत्री के साथ खड़े हैं। हालांकि वर्ल्ड कप में पाकिस्तान से मैच खेलना या ना खेलना यह भारत का फैसला होगा। राकेश ओम प्रकाश मेहरा की आने वाली फिल्म मेरे प्यारे प्राइम मिनिस्टर का हाल ही में ट्रेलर रिलीज कर दिया गया है, जिसे लोग काफी पसंद कर रहे हैं और अब इस फिल्म का टाइटल ट्रैक भी रिलीज कर दिया गया है। जल्द ही बॉलीवुड के दिग्गज एक्टर अनुपम खेर की बायोग्राफिक रिलीज होने वाली है। माना जा रहा है कि यह आत्मकथा इस साल के अंत तक रिलीज हो सकती है, जिसको लेकर अनुपम खेर ने कहा है कि उन्होंने इस किताब में अपने अनुभवों को पूरी सच्चाई के साथ रखने की कोशिश की है।
अखिल भारतीय राज्य सरकारी फेडरेशन सात सालों से केंद्र सरकार से अपनी पे कमीशन और पेंशन को लेकर मांग कर रही है और इसी मांग को लेकर देश भर के कई राज्यों के राज्य कर्मचारी ने दिल्ली के जंतर मंतर पर धरना दिया। आइए देखते हैं हमारे संवाददाता पवन ठाकुर की ये रिपोर्ट।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Mobilenews 24 और मैं हूं पवन ठाकुर। इस वक्त मैं दिल्ली के जंतर मंतर पर हूं, जहां पर आए दिन धरना प्रदर्शन तो होते रहते हैं, लेकिन इस बार अलग अलग राज्यों से लोग आए हैं जो अपनी पेंशन को लेकर मांगे कर रहे हैं। आइए जानते हैं उनसे क्या क्या उनकी बेसिकली मांगे हैं।
हमारा नाम मुजीब है, हम हैदराबाद डिस्ट्रिक्ट के सदर हैं। आज यहाँ पर ये धरना में हम लोग तेलंगाना राष्ट्र से हमारे रविंद्र रेड्डी साहब के सदारत में आए हुए हैं।
बेसिकली मांगे क्या क्या है?
हमारी मांगे 2004 में जब केंद्र सरकार ये कॉन्ट्रीब्यूटरी पेंशन स्कीम को लाई थी, पुराना पेंशन स्कीम बर्खास्त कर कर पहले उसको बर्खास्त करने की मांग है। दूसरी बात, जो आज लाखों नौजवान कॉन्ट्रैक्ट आउटसोर्सिंग में काम कर रहे हैं, उन तमाम को परमानेंट करने की बात की गई और जो इनकम टैक्स पाँच लाख तक रखा गया उसको दस लाख की मांग की गई और लेडीज़ के लिए फाइव डे वीक की मांग की गई। बहरहाल ये तमाम चीज़ें हैं। मोदी सरकार से कई बार हम लोग अनुरोध किए, लेकिन आज मोदी सरकार कोई बात भी सुनने के लिए तैयार नहीं है। तो आज ये फैसला हो रहा है कि भाई आने वाले इलेक्शन में जो सरकार हमारी मांगे पूरी करेगी, हम तमाम कर्मचारी, सरकारी मुलाजिमीन, state government, central government, time time scale, contract, outsourcing, daily wages, ये तमाम लोग वो सरकार के साथ रहेंगे। अगर ये लोग हमारी डिमांड नहीं मानेंगे तो हम इनके साथ नहीं है, इनको घर को भिजाने का पक्का है।
तो लगातार हम लोगों से बात कर रहे हैं, हमारे साथ पंजाब के प्रेसिडेंट है, आइए उनसे जानते हैं कि उनकी बेसिकली क्या-क्या मांगे हैं और कब से वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं अपनी मांगों को लेकर। सर, हमारे चैनल में आपका स्वागत है।
हम अपनी मांगों को लेकर बहुत लंबे समय से ये जो अपना संघर्ष कर रहे हैं, लेकिन चाहे वो केंद्र की एनडीए सरकार है, चाहे वो पंजाब की कांग्रेस सरकार है, ये हमारी मांगों को बिल्कुल नहीं मान रही है। हमारी जो प्रमुख मांगे हैं वो है पुरानी पेंशन स्कीम को बहाल करना और कंट्रैक्चुअल आउटसोर्सिंग डेली बेसिस पे जो भी एम्प्लॉइज स्टेट में काम करते हैं, सेंटर के मुलाजिम हैं, सभी को रेगुलर करना।
केंद्र सरकार से बस इनकी एक ही मांग है, पेंशन को लेकर और पे कमीशन को लेकर। लेकिन केंद्र सरकार आने वाले समय में कैसा काम करती है कैसा नहीं, ये तो आने वाला कल बताएगा। फिलहाल आप बने रहिए Mobilenews24 के साथ। कैमरा पर्सन शशि के साथ मैं पवन ठाकुर, दिल्ली जंतर मंतर।
तो ये थी सुबह के कुछ ताजा तरीन खबरें और ऐसे ही खबरों से अपडेट रहने के लिए आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब बटन के साथ में जो नोटिफिकेशन बेल है, घंटी है, उसे भी दबा दीजिए ताकि देश और दुनिया के तमाम खबरों से आप रह सकें अपडेट।